आज हम बनाएँगे bachi hui roti से बहुत ही टेस्टी चाट पापड़ी। जैसे आप गोलगप्पे खाते हो आपको बहुत ही पसंद आता है, उससे भी ज़्यादा टेस्टी आपकी ये बची हुई रोटियों का टेस्टी चाट पापड़ी मैं बनाऊँ बनाऊँगी। और आप कहोगे इतनी बची हुई रोटियों को कौन इतना मतलब तामझाम करने जाए, बट भाई हर बार ऐसी नहीं होती है, कभी-कभी बची हुई रोटियों से कुछ अलग भी बना लें। हर बार तवे पे सेक के यूँ ही सिंपल से नहीं खा लेते हैं, तो कभी इस तरह भी ट्राई आप कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आने वाला है। तो आप देख सकते हैं मेरे रात के तीन रोटियाँ बची हुई थी, इसको छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ लेना है हाथ से। और कढ़ाई गर्म हो चुकी है तो हमने डाला यहाँ सरसों का तेल। सरसों के तेल या आपको कोई कुकिंग ऑयल पसंद हो आप ले सकते हैं। फिर डाला हमने थोड़ा सा जीरा और डाल लेंगे हरी मिर्च, आप चाहे तो सूखी मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं भी यही सोचती हूँ इतनी बची हुई रोटियों को कौन ये वो करे, बट एक बार ये ट्राई करो। मेरे ये ऑल टाइम फेवरेट हो गया है। मैं हमेशा जब भी रोटी बचता है, मैं पहले मैं भी क्या करती थी, सेक के खा लेती थी यूँ ही, बट मैंने जब से ये ट्राई किया है ना, मेरा बचता है रोटी मैं जानबूझ के ज़्यादा बना देती हूँ और इस तरह ज़रूर ट्राई करती हूँ। तो आप देख सकते हैं हम क्या कर रहे हैं, फिर हमारा तड़ तड़के चटक चुका था तो हमने डाला रोटी को और अच्छे तरीके से मिला लेंगे। नमक स्वाद अनुसार डाल लें, नमक ज़्यादा हमें इसे नहीं डालना है। और अच्छे तरीके से इसे भुनेंगे जब तक हमारा क्रंची रोटी ना हो जाए, जैसे कि चाट पापड़ी लगती है अगर उस तरह ना हो जाए तब तक हमें इसको भुनना है। रेड ब्राउन ना हो जाए इसे, तब तक हमें भून लेना है और इसे चलाते रहना है आपको। तो ये देखिए थोड़ा कलर चेंज हो चुका है, ये थोड़ा देख सकते हैं कुरकुरा हो चुका है। तो आपको इसको कुरकुरा करने तक भूनना है अच्छे तरीके से। और ये लगभग हमारा भून चुका है। अब तो इसको निकाल लेंगे हम प्लेट में। ये देखिए कि देखने में कितना अच्छा लग रहा है। फिर डालिए भर के दही, आपको जितना पसंद है उतना दही डाल सकते हैं। तो ये मैंने डाला है दही। फिर उस पर डाल देंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, अगर आपको तीखा पसंद हो तो। फिर डाल देंगे इसमें सेवैया हल्दीराम का सेव, आपको थोड़ा और भी डाल सकते हैं, मेरे पास थोड़ा कम था। और अनार के दाने डालिए और खाइए, एंजॉय करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार रेसिपी ट्राई करें। Thank you for watching friend.